नमस्कार, मैं हूं श्वेता झा और आप देख रहे हैं आज सुबह। बात करते हैं सबसे पहले दलित राजनीति की, जो इन दिनों सबसे ज्यादा उत्तर प्रदेश में देखने को मिल रही है। उत्तर प्रदेश में इन दिनों मुख्यमंत्री क्या, तमाम मंत्री जो हैं आजकल dalit politics में उलझे हैं, यानी कि दलितों के घर जाना, उनके घर खाना खाना और उन्हें कहीं ना कहीं लुभाने की कोशिश। लेकिन अब जो खबर है वो ये है कि खुद BJP के अंदर से ही आवाजें उठने लगी है। बहराइच की BJP सांसद सावित्री बाई फुले, उन्होंने कहा है कि इस तरह से दलितों के यहां जाना और फोटो खिंचवाकर फेसबुक या ट्विटर पर लगवाना, ये कहीं ना कहीं उनका अपमान है।
दलितों के घर तमाम सियासी दल के नेताओं के खाना खाने की तस्वीरों से हम इन दिनों खूब रूबरू हो रहे हैं। दलितों के दुखों की परवाह हो न हो, इनके घर भोजन करना इन दिनों फैशन सा हो चला है। ताजा मामला यूपी के मंत्री सुरेश राणा का है, जिन्होंने अलीगढ़ में एक दलित के घर खाना तो खाया, लेकिन बाहर से मंगाकर। नेताओं के इसी स्वांग के खिलाफ खुद BJP सांसद साध्वी सावित्री बाई फुले ने मोर्चा खोल दिया है।
अनुसूचित जाति के घर पर तो खाना तब खाना चाहिए जब अचानक आप पहुंचे। अनुसूचित जाति के घर पर नमक रोटी बना है, दाल चावल बना है, सब्जी बना है, वो क्या खा रहा है, उसकी आर्थिक स्थिति क्या है, वो अपना पेट कैसे पालता है, वो अपनी दो जून की रोटी कैसे चलाता है, वो किस गरीबी में जूझ रहा है, उसके तन पर पूरी तरीके से कपड़ा नहीं है।
सावित्री बाई फुले ने दलितों के घर नेताओं की फाइव स्टार भोजन शैली पर जमकर प्रहार किया। बर्तन कहीं का, भोजन कहीं का और भोजन कराने वाला भी कहीं का, सिर्फ दलित के घर पर खाने का कार्यक्रम। खुलासा किया अलीगढ़ जिले के उस दलित ने जहां सुरेश राणा ने बाहर का खाना खाया।
मेरे मेरे यहाँ तो कोई इन्फॉर्मेशन नहीं थी कि हाँ मेरे यहाँ मंत्री जी आने वाले हैं। अगर आने वाले हैं, उनको ऐसा था कि हाँ मैं मुझे खाना खाना है, तो किसी के यहाँ जा रहे हैं आप तो आप बोलोगे तो सही खाने के लिए। खाना एक दिखावा है, अगर खाना खाना होता तो मेरे से पहले बोला तो होता, मैं अपने घर इंतजाम कर देता, ऐसा कुछ नहीं है।
अच्छा, कहा यह भी जा रहा है कि मंत्री जी ने जो पानी पिया, जो मिठाई खाई, जो तमाम चीज़ें और थीं, वो कुछ चीज़ें बाहर से भी आई, जैसे मिठाई और पानी। क्या इस गांव में बिस्लरी मिलती है?
हमारे यहाँ कोई बिस्लरी नहीं मिलती है।
हालांकि ताजा तस्वीर कानपुर से आई है, जहां यूपी के डिप्टी सी एम केशव प्रसाद मौर्य ने दलित महिला के घर पर भोजन किया।
देखिए, जब कोई नौटंकी करेगा दलितों के नाम पे, ड्रामा करेगा, तो स्वाभाविक अपमान है। आप दलितों के घर जा रहे हैं, फाइव स्टार का खाना ले जा रहे हैं, दलितों को दिखा दिखा के, चिढ़ा चिढ़ा के आप फाइव स्टार का खाना खा रहे हैं। आप क्या साबित करना चाहते हैं, क्या दलितों को दिखाना चाहते हैं कि हम आपके घर आकर के फाइव स्टार का खाना खा रहे हैं? अरे किसी दलित ने बुलाया आपको घर अपने?
बेवजह घर जा रहे हो, बिन बुलाए मेहमान बन के जा रहे हो और उसके बाद उनको चिढ़ा भी रहे हो।
देश की सियासत ने हमेशा से दलितों का इस्तेमाल अपने फायदे के लिए किया है। dalit politics के नाम पर दलितों का हमदर्द बनने की होड़ मची है, चाहे वो सत्ता में हो या फिर विपक्ष में बैठा। अलीगढ़ से शिवेंद्र श्रीवास्तव और बहराइच से रामबरन के साथ आज तक ब्यूरो।
तो दलित राजनीति उत्तर प्रदेश में आपने देखी और अब देखिए कुदरत का क्रोध, मातम का तूफान। उत्तर भारत में बुधवार रात आए आंधी तूफान में दर्जनों घर बर्बाद हो गए। अकेले राजस्थान की बात करें तो वहां पर छत्तीस लोगों की मौत हो गई है। देखिए ये रिपोर्ट।
राजस्थान में तूफान ने ऐसी तबाही मचाई कि जिसने देखा, जिसने झेला और जिसने महसूस किया वो अब तक सदमे में है। कुदरत इतना क्रूर भी हो सकता है, किसी को यकीन नहीं हो रहा है। किसी का सालों पुराना सपना टूटा तो किसी के अपने छूटे। घंटों पहले तक कई जिंदगियां जो हंस खेल रही थीं वो अब पंच तत्व में विलीन हो चुकी हैं। बाकी रह गया है तो सिर्फ और सिर्फ मातम का मरघट। अकेले राजस्थान में करीब छत्तीस लोगों की मौत हुई है। धौलपुर जिले के लेबरापुरा, क्यारपुरा और विपरीपुरा में तूफान से लगी आग ने सब कुछ तबाह कर दिया। बेटियों के लिए जोड़ कर रखी जीवन भर की कमाई पल भर में राख हो गई। लेबरापुरा में दो परिवारों में ग्यारह मई को होनी थी तीन बेटियों की शादी, लेकिन अब दोनों परिवार सोच रहे हैं कि हे भगवान, बेटियों की शादी कैसे होगी।
लालिन को ब्याह हो कछु ना रहो घर में सब जल गए हो और ग्यारह तारीख की शादी यही कछु घर में रहो ही ना ने।
बच्चे के हाथ तक कैसे पूरे होंगे। और ऐसा है कि सामान सब सारा जल गया, दाम पैसे जल गए, कपड़ा लत्ता रही ना सारे, और कनपे हथें ही रह गए हैं अपने।
शादी की सारी तैयारियां पूरी हो चुकी थी और घर में हंसी खुशी का माहौल था, लेकिन आग के भीषण तांडव ने पल भर में खुशियों के माहौल को भस्म कर दिया। ऐसे में बेटियों की शादी तो दूर, परिवार के सामने दो वक्त की रोटी जुटाना भी मुश्किल हो गया है। धौलपुर जिले में ही डरवापुरा गांव में तूफान ने कामता प्रसाद के सिर से उसके माता पिता का साया छीन लिया। घर की दीवार गिरने से हुई कामता के मां बाप दोनों की अकाल मौत हो गई।
पिताजी श्रीलाल, प्रेमवती माताजी मेरी दीवार के नीचे दब के ख़त्म हो गई। बहुत अंदर से नुकसान हुआ है।
राजस्थान में मौसम ने अपनी मनमानी सबसे ज्यादा दिखाई। बेगुनाहों की मौत से मातम का तूफान है। शिकायत करे भी तो किससे, जब कुदरत ने ही सब कुछ बिगाड़ दिया।
धौलपुर से उमेश मिश्रा के साथ आज तक ब्यूरो।
और अब बात आगरा की, जहां पर तूफान से सबसे ज्यादा मौत की खबर सामने आई है। आपको बता दें यहां पर तैंतालीस लोगों ने अपनी जानें गंवा दी है। एक परिवार तो ऐसा है जहां पर तीन मासूम मौत की नींद में हमेशा हमेशा के लिए सो गए और वो परिवार अब तक सदमे से बाहर नहीं आ पाया है।
मोहब्बत की नगरी आगरा की सूरत एक सौ तीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से आए तूफान ने बिगाड़ कर रख दी है। कहीं दीवार का मलबा पड़ा है, कहीं भारी भरकम पेड़ों का अंबार गिरा है, तो कहीं गम में डूबे परिवारों का मातम बिखरा है। सिर्फ आगरा में ही कुदरत ने तैंतालीस लोगों को अपना निवाला बना लिया। आगरा जिले के बकावर गांव में राजवीर अपने तीन बच्चों को लेकर भविष्य के सुनहरे ख्वाब संजो रहे थे, लेकिन अब कंधे पर उनकी मौत के मातम का बोझ है। संतोष, भोला और तनु घर की छत पर खेल रहे थे कि अचानक कुदरत का कहर बरपा और सपने चूर चूर हो गए। राजवीर के तीनों बच्चों की तूफान में मकान ढहने से मौत हो गई। हंसता खेलता परिवार देखते ही देखते गम के समंदर में डूब गया।
मेरे दो लड़के एक लड़की ख़त्म हो गई, एक लड़का मेरा भाई का ख़त्म हो गया और दो लड़के मेरे भाई के आगे थे हॉस्पिटल में भर्ती हैं आगे थे और दो लेडीज भर्ती हैं, एक मेरी वाइफ एक आगे थे मेरे छोटे भाई की और मैं खुद भी भर्ती हूँ।
राजवीर की पथराई हुई आंखों से निकलते आंसू पूछ रहे हैं कि संतोष, भोला और तनु का आखिर क्या कसूर था? क्या कुदरत इतनी बेरहम और पत्थर दिल भी हो सकती है? परिवार ये स्वीकार नहीं कर पा रहा है कि छत पर बैठना उनके बच्चों की जिंदगी पर भारी पड़ेगा।
कल हम आराम से खाना पीना बना के छत पर बैठे थे, हल्की सी हवा आई थी, हमें ये थोड़ी मालूम है कि आंधी आ रही है, हमने थोड़ी सी हवा आई, एकदम अचानक आंधी आ गई तो दीवार हमारे ऊपर पलट गई, नीचे वाला मकान भी टूट गया, सब हम अंदर नीचे चले गए।
राजवीर के परिवार की दो महिलाएं अभी भी अस्पताल में अपना इलाज करा रही हैं। ऐसा सिर्फ राजवीर के साथ ही नहीं हुआ है। आगरा शहर और जिले के गांवों में तूफान का कहर सैकड़ों घरों पर बरपा है। थाना एतमादौला के प्रकाश नगर निवासी सुभाष चौधरी और उदय भान घर के बाहर बैठे थे कि दीवार गिरने से वो लोग दब गए, जिनकी मौके पर ही मौत हो गई।
ये दीवार हली एकदम और एक दीवार इनके ऊपर गिर पड़ी,
भागने का मौका नहीं मिला।
भागने का मौका नहीं मिल पाया।
अच्छा, कितने लोग दबे थे दीवार दीवार के अंदर?
तीन लोग मरे थे,
तीन लोग दबे थे, तीन।
खत्म कितने लोग हुए?
दो।
दो लोग खत्म हो गए।
दो लोग।
हाँ।
आगरा इस वक्त जख्मी है। मौत पर सांत्वना का मरहम लगाकर आगे बढ़ना ही समय की जरूरत है, लेकिन मौसम ने जो उम्र भर का गम दिया है उसे दरकिनार करना भी मुश्किल होगा। आगरा से अरविंद शर्मा के साथ आज तक ब्यूरो।
लेटेस्ट खबरों के लिए यूं ही देखते रहिए आज तक और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।